ఇక Lav Agarwal మీడియాతో మాట్లాడుతున్నారు, ఇప్పుడు లైవ్లో చూద్దాం.
डेटा जो है वो डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट और म्युनिसिपल बॉडीज और स्टेट गवर्नमेंट को कुछ ही लोगों को वो एक्सेस कर पाएंगे और बाकी सब जो डेटा है डिस्ट्रिक्ट लेवल तक वो सारे लोग ये पब्लिक डोमेन में है, उनको देख सकते हैं। उनका सारा कॉन्टैक्ट डिटेल्स, टेलीफोन नंबर सब कुछ है। तो इसमें हमने 201 सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस के जो हॉस्पिटल्स, उनके सारे डिटेल्स, डॉक्टर, नर्सेस, पैरामेडिक्स, ये सारे बेड्स, आईसीयूज, वो सब, 49, अ, ईएसआईसी के हॉस्पिटल्स, 50 रेलवेज के हॉस्पिटल्स, 12 पोर्ट हॉस्पिटल्स और 13 जो है ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज और, अ, हाल के जैसे हॉस्पिटल्स, ये सारे डिटेल्स भी उसमें मौजूद हैं। तो ये ज़्यादातर हमने जब देखा कि ये जो वॉलंटियर्स जो कोविड के लिए फाइट करने के लिए हमको ना केवल, अ, जैसे doctors, nurses, dentists, Ayush doctors और, अ, पैरामेडिक्स, इसकी ज़रूरत केवल नहीं है, हमको भी जो हेल्थ, जो वॉलंटियर्स हैं उनकी भी ज़रूरत है। इसमें, इससे, अ, इसका जो, जो फाइट, इसका जो, अ, कोविड नाइन्टीन के साथ जो, जो अभी अपना जो फाइट जो हो रहा है उसमें उनको कैसे शामिल किया जाए। तो आप देखिए तीन तरह के चीज़ें इसमें हो रही हैं। एक तो प्रिवेंटिव, प्रिवेंटिव में जैसे सोशल डिस्टेंसिंग, अब जैसे मार्केट्स में, शॉप्स में, बैंक्स में, ज़्यादातर राशन शॉप्स में अभी मंडीज खुल रही हैं वहाँ पे, और इनको वहाँ पे सोशल डिस्टेंसिंग वहाँ पे वो करवाना है। जैसे कंटेनमेंट जोन में एसेंशियल कमोडिटीज़ लेके पहुँचाना है और कई सारी चीज़ें वहाँ पे फील्ड सर्वेलेंस ये सब करना है, और एक क्यूरेटिव पार्ट जिसमें भी इनको हम शामिल कर सकते हैं। और अगर हम इसमें देखें ये जो, जो, अ, इसको करने के लिए, क्योंकि कभी-कभार स्टेट गवर्नमेंट को और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को यहाँ से एक जगह जहाँ पे फील्ड, अ, जो वॉलंटियर्स हैं या हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं उनको शायद एक जगह से दूसरे जगह तक लेने की ज़रूरत पड़ जा, पड़ सकता है। वो इसलिए ऐसा है कि अगर जिल-, डिस्ट्रिक्ट ए में प्रॉब्लम है और डिस्ट्रिक्ट बी, बी में ह्यूमन रिसोर्सेस हैं तो वहाँ से भी ला सकते हैं इसके ज़रिए। और ये जो इसको जो इतने जो सारे लोग यहाँ पे हैं 1.24 करोड़ जैसे मैंने कहा, तो इनको, इनकी जो कैपेसिटी बिल्डिंग और ट्रेनिंग के लिए सरकार ने एक, अ, अ, department of personnel and training वो दिश-, दिशा प्लेटफॉर्म में एक, अ, पोर्टल वहाँ पे बनाया जिसको ऑपरेशनलाइज किया गया, उसका नाम है I got dot G O V dot I N, I got I G O T dot G O V dot I N. तो इसमें ये जो प्लेटफॉर्म, इसकी जो स्पेशलिटी है ये वो ये है कि इस प्लेटफॉर्म, इस जो डिजिटल प्लेटफॉर्म है, पोर्टल है, इसके तहत any time anywhere on site delivery of training material, ये इंपॉर्टेंट है। Any time anywhere on site delivery of training material, it can be accessible through any device.
मोबाइल फ़ोन हो, लैपटॉप हो, डेस्कटॉप हो, कहीं से भी आप इसको कर सकते हैं। इसमें अब तक 14 कोर्सेज, 53 मॉड्यूल्स, 113 वीडियोस और 29 डॉक्यूमेंट्स, ट्रेनिंग डॉक्यूमेंट्स, ये सारे वहाँ पे उपलब्ध हैं। और ये जो आईगॉट के कोर्सेस हैं उसमें बेसिक्स ऑफ कोविड मैनेजमेंट से लेके जैसे लैबोरेटरी कलेक्शन, टेस्टिंग और जैसे क्वारंटीन मैनेजमेंट से लेके आईसीयू केयर, वेंटिलेशन मैनेजमेंट तक भी कोर्सेस, वेबिनार्स और वीडियोस इसमें शामिल हैं। तो इसमें ज़्यादातर जो भी है हम इसको कोशिश कर रहे हैं कि इसको ज़्यादा से ज़्यादा जो रीजनल लैंग्वेजेस हैं, भाषाएं हैं, उसमें इसको ट्रांसलेट कर दिया जाए। उसमें अंग्रेजी तो है ही, उसमें हिंदी, मलयालम और बंगाली कुछ ऐसे हैं और हम कोशिश कर रहे हैं राज्यों के साथ बात करके कि इसको भी ट्रांसलेट किया जाए और हम भी कोशिश करें कि जितना जल्दी हो सके इसको ट्रांसलेट कर दिया जाए अलग भाषाओं में। तो जब से ये, ये हुआ है तब से ये दो हफ्ते से कम में अब तक 1,31,440 यूज़र्स इसमें ऑलरेडी रजिस्टर्ड हो चुके हैं ये प्लेटफॉर्म में। उसमें से 84,958 इतने लोग ऑलरेडी उनके कंप्लीट कर चुके हैं ट्रेनिंग। और ये जो अलग-अलग अगर आप देखें फील्ड में, अगर आप देखें अब तक जो वॉलंटियर सब काम कर रहे हैं, जिनको कि डायरेक्ट कोविड जो हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं उनके से नहीं, अलग से अगर इंडियन रेड क्रॉस में आप देखें 40,000 वॉलंटियर्स 550 डिस्ट्रिक्ट में वो काम कर रहे हैं अभी। करीब करीब 3,500 एनसीसी कैडेट्स और 553 एनसीसी स्टाफ 16 राज्यों में और 3 यूनियन टेरिटरीज में 68 जिले में वो लोग अभी काम कर रहे हैं। और 47,000 कैडेट्स जो हैं ऑलरेडी एनरोल हो चुके हैं एंड अभी उनको तैनात किया, किया जा सकता है एनी टाइम। एक्स सर्विसमैन उनमें से अगर आप देखें तो 1,80,000 एक्स सर्विसमैन को आइडेंटिफाई किया गया है सैनिक बोर्ड्स के द्वारा डिप्लॉयमेंट के लिए। उसमें से 6,303 ऑलरेडी डिप्लॉयड हो चुके हैं पंजाब, तमिलनाडु, असम, छत्तीसगढ़। उसमें community surveillance, supporting police administration, mandis के लिए और कई जगह के लिए। 15,000 आयुष प्रोफेशनल्स, आयुष के लिए भी वो बने हैं, क्वारंटीन मैनेजमेंट कैसे करेंगे ये सब के लिए ट्रेनिंग मॉड्यूल्स। उनको करीब करीब 15,000 आयुष प्रोफेशनल्स को 15 स्टेटों में और 2 यूनियन टेरिटरीज में अब तक डिप्लॉय कर, मतलब वो किए गए हैं। और अभी तक 1 लाख से ज़्यादा आयुष प्रोफेशनल्स और 55,000 आयुष स्टूडेंट्स को भी ट्रेनिंग दे, दिया गया है और वो भी रेडी हैं डिप्लॉयमेंट के लिए। अगर आप एन वाई के एस नेहरू युवक केंद्र जो संस्थान है और एन एस एस है उनमें अगर वॉलंटियर्स को देखें तो 27 लाख वॉलंटियर्स अब तक काफ़ी जो स्टेट्स में और यूटीज़ में अभी वो आ, लोगों को, सिविक अथॉरिटीज़ को अभी हेल्प कर रहे हैं। जैसे लॉकडाउन को कैसे ऑब्जर्व किया जाए, markets, banks, public places, mandi operations, providing food, grocery, medicine to the needy, quarantine families और सैनिटेशन ड्राइव्स में, कंट्रोल रूम में डिस्ट्रिक्ट को, और सबसे बड़ी बात, इस दौरान 18 लाख से ज़्यादा नए वॉलंटियर्स इसमें शामिल हुए हैं। पहले जो थे उससे 18 लाख ज़्यादा अभी लास्ट करीब करीब एक महीने में अट्ठारह, eighteen point four three lakh, 18 lakh से ज़्यादा न्यू वॉलंटियर्स ज्वाइन किए हैं। उनमें से करीब करीब, अ, 42 लाख जो वॉलंटियर्स वो आरोग्य सेतु डाउनलोड किए हैं और वो भी कोशिश कर रहे हैं कि अपने जो जिनको जानते हैं उस एरिया में सबको बता के आरोग्य सेतु को डाउनलोड करें और जो बुजुर्ग जो लोग उनको कैसे देखभाल किया जाए उनसे भी वो, वो अभी उसमें काम पे वो लगे हुए हैं। तो ये जो कहना यही है, तात्पर्य यही है कि ये एक महत्वपूर्ण बात है कि ये जो वॉलंटियर्स हैं और जो हेल्थ प्रोफेशनल्स हैं उनको एक ही जगह वन स्टॉप सॉल्यूशन जैसे कहते हैं शॉप ये है, और इनको हम कैपेसिटी बिल्डिंग करके जैसे as per the requirement of the district and the urban local body इनको तैनात किया जा रहा है। धन्यवाद।
धन्यवाद। गृह मंत्रालय के प्रवक्ता से प्लीज।
जैसा आप सभी को पता है, कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए संपूर्ण देश में लॉकडाउन को तीन मही, तीन मई तक बढ़ाया गया है और इस संबंध में गृह मंत्रालय द्वारा पंद्रह अप्रैल को विस्तृत दिशा निर्देश जारी किए गए थे। इन दिशा निर्देशों के अंतर्गत तीन मई तक संपूर्ण देश में कुछ गतिविधियों पर आवश्यक तौर पर रोक लगाई गई थी, परंतु साथ ही जो क्षेत्र हॉटस्पॉट्स तथा कंटेनमेंट जोन में नहीं है, विशेषकर ग्रामीण क्षेत्र, वहां पर अर्थव्यवस्था की दक्षता तथा कृषि कार्यों को कार्यात्मक बनाए रखने के लिए बीस अप्रैल से कुछ एडिशनल एक्टिविटीज़ की अनुमति दी गई है। राज्यों के भीतर प्रवासी मजदूरों की आवाजाही के लिए भी एक एसओपी केंद्र सरकार द्वारा सभी राज्यों के साथ साझा किया गया था, ताकि ये मजदूर, जिनमें से कई रिलीफ कैंप्स में हैं, वे परमिटेड एक्टिविटीज़ में सुचारू रूप से रोजगार पा सकें। गृह मंत्रालय राज्य सरकारों के साथ मिलकर लॉकडाउन नियमों के सख्ती से अनुपालन को निरंतर मॉनिटर कर रही है। जैसा मैंने कल आपके साथ शेयर किया था, केंद्र सरकार ने हेल्थ एवं मेड-, मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर और आपदा प्रबंधन के मुद्दों इत्यादि पर राज्य सरकारों की सहायता के लिए इंटर मिनिस्टीरियल सेंट्रल टीमों का गठन किया है। चार राज्यों में इन टीमों को भेजा भी गया है। इन टीमों में वरिष्ठ स्तर के प्रशासनिक अधिकारी हैं, additional secretary to government of India इस टीम को लीड कर रहे हैं। इसके अलावा सीनियर पब्लिक हेल्थ स्पेशलिस्ट तथा नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के सीनियर अफसर भी इस टीम में शामिल हैं। उनकी एक्सपर्टीज़ को हम राज्यों के साथ साझा करना चाहते हैं, जिससे कि केंद्र और राज्य सरकारों के प्रयासों को एकजुट करते हुए हम कोविड नाइन्टीन के खिलाफ देश का जो महासंग्राम है उसमें सफलता पा सकें।
कल गृह मंत्रालय द्वारा विभिन्न जिलों की लॉकडाउन की स्थिति की ग्राउंड लेवल पर समीक्षा के दौरान यह सामने आया है कि कई सेक्टरों में जहां 20 अप्रैल से अतिरिक्त गतिविधियों को अनुमति प्रदान की गई थी, वहां पर अच्छी शुरुआत हुई है। कई स्थानों पर ग्रामीण क्षेत्रों में औद्योगिक गतिविधियां शुरू हुई हैं। मनरेगा के तहत भी कार्य शुरू हुए हैं। कुछ राज्यों में सड़क निर्माण का कार्य भी शुरू किया गया है। ईंट भट्टों का संचालन भी आरंभ हुआ है। प्रवासी मजदूरों को इन गतिविधियों में शामिल किया जा रहा है। हमें ये भी जान के खुशी हुई है कि ग्रामीण लोग जागरूक हैं और कई स्थानों पर मास्क और गमछा पहन रहे हैं। हम उम्मीद करते हैं कि इन व्यवस्थाओं से ग्रामीण अर्थव्यवस्था को गति मिलने के साथ-साथ कृषि और मनरेगा गतिविधियों के माध्यम से मजदूरों को रोजगार भी मिलेगा। अंत में मैं एक बार फिर इस बात पर जोर देना चाहूँगी कि लोकहित में लॉकडाउन को सफल बनाने के लिए सभी राष्ट्रीय निर्देशों का पालन करें, जैसे कि सार्वजनिक और कार्यस्थलों पर फेस मास्क पहनना, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करना इत्यादि। धन्यवाद।
Representative of ICMR please.
अम, हमने कल, कल तक, आज तक चार लाख उनचास हज़ार आठ सौ दस सैंपल्स टेस्ट किए हैं। उनमें के पैंतीस हज़ार आठ सौ बावन सैंपल्स जो थे वो कल टेस्ट हुए। उन पैंतीस हज़ार और सैंपल्स में उनतीस हज़ार सात सौ छिहत्तर सैंपल्स ये दो सौ एक अभी लेबोरेटरीज हैं आईसीएमआर नेटवर्क में, उनमें से हुए। छः हज़ार छिहत्तर ये छियासी प्राइवेट लैब्स में से हुए। आज थोड़ा दूसरी चीज़ के बारे में सब लोगों को बोलूँगा। आप लोगों ने सुना होगा कि रैपिड टेस्ट किट्स का डिस्ट्रीब्यूशन हुआ सारे स्टेट्स में। कल हमको एक टेस्ट में से, एक स्टेट में से एक कंप्लेंट आई कि उसमें कम डिटेक्शन हो रहा है, तो हमने तकरीबन तीन स्टेट से आज पूछ लिया। वो पूछने के बाद में हमको एक पता चल रहा है कि उनमें जो पॉजिटिव सैंपल्स थे आरटीपीसीआर के, उनमें वेरिएशन बहुत ज़्यादा है। कई जगह पे सिक्स परसेंट से लेके जाके सेवेंटी वन परसेंट जो आरटीपीसीआर पॉजिटिव सैंपल्स थे उनकी ये जो खून के ऊपर जो टेस्ट हुई वो पॉजिटिव आ रही है।
ये कोई अच्छी चीज़ नहीं, क्योंकि वो वेरिएशन जब ज़्यादा दिखता है तो हमको उसको इन्वेस्टिगेट करना पड़ेगा। इसके बावजूद भी कि वो फर्स्ट जनरेशन एलाइजा है, जैसे मैंने बार-बार आपको समझा के बोला था, फर्स्ट जनरेशन जो टेस्ट होती है, नई टेस्ट जब आती है तो उसमें वेरिएशंस दिखते हैं, वो थोड़ी क्रूड फॉर्म में आती है। और जैसे बार-बार बोल रहा हूँ, सिर्फ साढ़े तीन महीने हो चुके हैं ये बीमारी को, अब जो, जो भी चीज़ आएगी उसको तो आगे रिफाइन करना ज़रूरी पड़ेगा। तो हमने एक डिसाइड किया कि ये फाइंडिंग्स को नज़रअंदाज करना नहीं है। हम लोगों ने यहाँ जो दिल्ली में किया था हमारे लोगों के पास से, उसमें तकरीबन इकहत्तर परसेंट जो R T P C R positive थे उनको ये, अ, पकड़ रही थी टेस्ट बराबर। और जैसे टाइम जाता है, सात दिन का टाइम अगर हो गया तो वो पकड़, वो पॉजिटिव आने का चांस भी बढ़ रहा था। लेकिन ये वेरिएशन देखते हुए हमने दो चीज़ें ठहराई। अगले दो दिन में हम हमारे आठ इंस्टीट्यूट्स को फील्ड में भेजेंगे और जो किट्स हैं उनमें से वो लॉट्स लेके उसको टेस्ट करके वैलिडेशन करने की कोशिश करें। फील्ड में वैलिडेशन होगा, ये लैब में नहीं होगा। दूसरी बात हमको एक करना है कि सारे स्टेट्स को ये सलाह देना है कि अगले दो दिन ये टेस्ट किट्स इस्तेमाल न करें। दो दिन के बाद में हम क्लियर कट एडवाइजरी देने के पोजीशन में रहेंगे, क्योंकि अगर ऐसे कुछ नज़र आया कि वो बैचेस में प्रॉब्लम है तो हम वो बैच को रिप्लेसमेंट के लिए वो कंपनी को बोल सकेंगे। इसलिए सबने इस वक्त तो भी आ, वो टेस्ट किट इस्तेमाल दो दिन ना करें और अगले दो दिन में हम जो भी सही जो रिजल्ट्स आते हैं वो आपको बताएंगे और राज्यों को भी बताएंगे।
Uh, representative of the Health Ministry, please.
Chairperson empowered committee, उन्होंने हमें एचआर को कैसे हम अपग्रेड कर रहे हैं उसके बारे में बताया। इन कंटिन्यूएशन अब तक देश में 3252 लोग जो हैं वो क्योर हो चुके हैं। कल सबसे ज़्यादा संख्या में 705 लोग रिकवर हुए हैं, क्योर हुए हैं, and it takes our recovery percentage to 17.48%। कल से टोटल 1336 एडिशनल कंफर्म केसेस आए हैं, which takes our confirm cases to 18,601। इससे पहले जैसे हम लोगों ने बताया है कि 3 डिस्ट्रिक्ट थे जिस पर पिछले 28 दिनों से केसेस नहीं आए हैं, उसमें एक और नया जिला अब प्रतापगढ़ इन राजस्थान ऐड हुआ है। इसके साथ ही टोटल 61 डिस्ट्रिक्ट्स हैं देश में, 23 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज में, जहां पिछले 14 दिनों से कोई केस नहीं आया है। जो 4 नए जिले इसमें ऐड हुए हैं वह हैं लातूर, उस्मानाबाद, हिंगोली, वाशिम महाराष्ट्र से, इसके साथ ही भिवानी एक जिला था जो पहले हमारी लिस्ट में था, जिसमें पिछले चौदह दिनों से केस नहीं आए थे, वहाँ पर केस रिपोर्ट हुए हैं। इसी के तहत मैं आप सभी से और आपके द्वारा सबसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि सभी जिलों को निरंतर प्रयास करते रहना है कि उनका status in terms of case management maintain रहे और बेटर हो। कुछ हेल्थ वर्कर्स जो कोविड पॉजिटिव होने के कारण कुछ हॉस्पिटल बंद हुए और इसी तरीके से नॉन कोविड हॉस्पिटल में जो अनरिलेटेड डिजीज़ के लिए पेशेंट भर्ती हुए।